गाजीपूर के खानपूर बाजार में रेलवे हॉल्ट के पास थित शराब की दुकान को लेकर बुधवार को हंगामा हो गया शराबियों से परिशान होकर गाव वालों ने शराब के ठेके को हटाने की मांग के साथ नारे बाजी करते हुए प्रदर्शन शुरू कर दिया गाव वालों का आरोप है कि शराबियों दौरा अक्सर शराब पीने के बाद गाव की योतियों के साथ चलखानी की जाती है और ऐसी ही एक घटना मंगलवार की रात को भी हुई आईए इस बारे में भीम आर्मी के विदानसवा अध्यक्ष ब्रिजेश कुमार से ही जानते हैं कि आखिर उनका क्या कहना है जूनियर आई स्कूल वहां पर लेके गए लड़की को बैठा के दारू दकटी रहे थे लड़की जो है मोके का फायदा उठा के वहां से भागनी चली लड़की आई घर पर पूरी घटना बताई अगाव के लोग जाके जो है कि वहां धोड़ने लगे लड़के को लेकिन सब फरार हो चुके से यह सुचना यह जो कि गहांवाले बोले कि चलिए ठाने पर सुचना दे जेते हैं जो करवाई हो जाएगे कुछ हम लोग सुधार हो जाएगा गाव में ठीक है वहां पर गए तो दरोगा साब जो अपलिकेशन लिए लेकिन कोई भी करवाई हुई नह अधर भी करें नहीं आया मजबूर हो कि हम लोग मिटिंग करके वहां पर धरना प्रदस्थन का काम कि ए हैं कि ठेका यहां से हड़ जाए लेकिन जो है कि आये एसो साफ बोले कि ठीक है यहां पर एक खब्द कर देते हैं यह खब्ते के बास पूर उससे ठेका बंद हो जाए गाजीपूर की ऐसे ही खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें